तो हलो अबरी बड़ी कैसे आप सवाई होप अच्छे ही होंगे मैं के पिसंत आप सभी का निव ब्लोग में स्वागत करता हूंगा इस तो देख सकते हैं अभी मैं हूँ गाजयवाद नए बसड़े पर और एक देख सकते हैं आप ये हैं रेड लाइन मेट्रो और ये है एन्डिया के अंदर वे बैडड मेड़े इन्डिया लेस होने वाली है गैस तो आज मैं उसी की तस्वीर हैं बहुत दिनों के बाद मैं दिखाने वाला हो गैस तो आप तस्वीरekk सकते हैं एक तो ये रेपिड रेल एक तो estau year एक रेड़ लाइन गुजरेगी दूसरी रैपिड रेल गुजरेगी 180 किलो मीटर की रफ्तार से गई आप लोग तश्वीरे देख सकते हैं कि कितना कुछ यहां पर काम हो चुका है गाजियाबाद और आर टियस इस्टेशन पर गई और आपको बता दू कि इस से भी यह रेड लगी हुई है क्रें लगी हुई है अभी जितने भी यह चैत चमक रहे हैं इन पर इस ट्रक्टर खड़ा किया जाए गई यह जोड़ा जाएगा मेरे राइट में देख सकते हैं यह तीनों पर इन पर तीनों पर जोड़ा क्यूंकि अभी बस इस नहीं कंप्रीट हुआ है ज लोई का बना हुआ है आपको बता दूंगाइस के इस पर फिलोरिंग हो चुकी है मतलब कंप्लीट साही हो गया यह अगली साल तक कंप्लीट हो जाएगा गाइस तश्वीर आप लोग देख सकते हैं कि यह है गाजियाबाद मेरेट रोड और आर टी एस इस्टेशन गाइस होन प्राइस है चेड चमक रहे है आप लोगोगों को इस प्लर पह भी जोड़े जाएंगे जैसे उपर का जोड़ा गया है उसी तरीके से नीचे का भी इस एड्र जोड़े जाएंगे दोनो जोड़े जाएंगे फिर इसके बाद में फैंट फ्लोर सेंड फ्लोर और फॉर्ट व्लोर पर जाके आपको गईस और ड्रतियेस आपको रेल देखने के लिए मिलेगी तो देख सकते हैं आप लोग सैटर्टरिंग लगी हुई है काम चल रहा है तेजी के साथ मैं कई पर इस पर फ्रोल फ्लोरिंग किया जा रहा है कई गाठर डाले जा रहे हैं आप लोग तश्वीरों से खुदी देख सकते हैं और काफी दिनों के बाद मैं मैं आप लोगों के बीच मैं इस रिलेटेड वीडियो से लेकर आया हूं आप लोगों के लिए गाई और आपको बता दू कि यहां से यह नंद ग्राम है मेरे लेप्ट वाला और राइट वाला है पा जैसे हम बढ़ते चले जाएंगे आगे तो आपको बता दू देखो यहां से लेकर और मेरे राइट तक यह बिल्कुल कंप्रीट हो चुका है यह दो पुजिशन बचे हुए हैं इन पर भी आप गाटर डाले जाएंगे और इन पर फ्लोरिंग किया जाएगा गाइस तो जिस सब कुछ इस वीडियो के अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा मेरे प्यारे दोस्तों और आप लोगों ने चैनल को सब्सक्रेब नहीं किया तो कर ले ना नीचे है रेड कलर का बटन उसे प्रेस कर देना तुरंत वैल आइकन बजा देना सब्सक्राइब हो जाने के बाद मैं गाइस इस पर यह लैप्ट और राइट की जालियां लगाई जाएंगी और आपको बता दू कि इस पर खंबे लगाए जाएंगे उस पर ओवर हैड एक्यूमेंट लगाए जाएगा और उसके बाद मैं इस पर इलेक्रिक सिटी की लाइन गिर दी जाएग आपको बता दू आगे घूक ना मोड यह पटेल नगरी के लिए चला जाता है राइट मैं गाईज हम बिलकुर सीदे सीदे चलते रहेंगे गाईज और आगे आने वाला है गुल्ड हैर और गुल्ड हैर का इस्टेशन भी दिखाएंगे आपको कि उस पर भी कितना काम हो च मैं continue मेरे प्यारे दोस्तों क्योंकि मैं थोड़ा परेसान चल रहा था देख घर में दिक्कत चल रही तो इस बज़े सा मैं ब्लोग नहीं ला पा रहा था तो आप लोग कमेंट करके भी नहीं बताते हो आपकी गलत वात है आप कमेंट करके बताया करो कि आप क्या देखना हो मैं कोचिस यही करूँगा कि मैं आप लोग को को दिखा सकूँ और आप लोग को बता सकूँ मेरे प्यारे दोस्तों देख सकते हैं हम लिकलते हुए जा रहें और आपको बतादू देखिये ये बीच का डूबेट डिवाइडर है वो लगाया जा रहा है चिपकाया जा रहे हैं आप देखिए बीच के डिवाइडर में यह चिपकाया जा रहा है और आपको इस पर बता दूँ यहां पर कंप्लीट हो गया है और आपको बता दूँ कि जो आपको बता दूँ कि इसमें जो पौदे लगा दिये जाएंगेंगे जो नीचे भी ग्रीन ग्रीन हो जाएगा और आपको बता दू यह रोड भी चोड़ी हो गई यह आप थर्ड लेंगी बना दी गई है पहले दो लैंगी थी आप 3 लेंगी हो नीचे और ओपर आरा रहाए लए आट यह चलेगी जो की 50 किलो मीटर की रफ्तार नोडे की गायत और आपको बता दूम के 1820 किलो मीटर का यह रूट हैै और पहरा रूट यह बना जा रहा है जैली अलब तीसरे रूट बनाये जा रहा है सोनी पानी पत डैली टू पानी पत तीसरा रूट बनाये जा रहा है डैली टू पलवल तो यह चार रूट बनाये जा रहे है आर आर टीएस के तो पहला रूट यह है गई और आप लोगों को देखने के लिए मेलें को देखिए गरीन गरीन हो रहा है इनों साइड के डिवाडर लगा दिया और देखिये पेड़ पौदे भी लगा दिया इन्हों ने और उपर एक्यूमेंट ओबर हैड एक्यूमेंट भी लगा दिये गए अब इस पर बस लाइन लगानी बाकी रहागी देख सकते हैं ये रखे हुए हैं आपके ट्रैक तैसि यह इस साइड में यह रखे हुए हैं क्योंकि आप अपोध डाले जाहरे हैं आब अभी गफिलिट साइड जारें हैं अभी गाई । मैं तो रह्या है उंहीं मुँछ आपन लोगो को द्खाए जारू एसे ही विलट से देखने के लिए के पिसंत को जादे से जादे लाइक से और कमेंट करें गई और आपके बीच में आप आते रहेंगे continue vlog हर जगे के मैं कोसिस में यह कर रहा हूं कि आप लोगों को पाइड़े vlog देखने के लिए मिले हर जगे का जहां NCR में contraction चल रहा है आज की डेट में वो आप लोगों को मैं सब कुछ दिखाने की कोसिस कर रहा हूं पूरा पूरा गैस और आपको बता दूँ के quality के साथ में आप लोगों को vlog देखने के लिए मिलेंगे इस चैनल पर तो आप लोग ना देर करते हुए देखिए track slab पड़े हुए हैं और ये इसके उपर चड़ाये जा रहे हैं और फिर इस पर पहले ये track slab पड़ते हैं फिर उसके बाद में पट्रिया बिछाई जाती हैं गाइस देख सकते हैं आप लोग तच्वीर हैं ये नजा रहा है और आपको बता दो ये बीच का डिवाइडर भी लगाया जा रहा है क्योंकि हटा दिया गया है तो आप लोग complete सही हो गया आपको बता दो कि जितने भी स्टेशन बचे हुए हैं अभी आपको बता दो कि साइब अबाद से लेकर दोहाई के बीच में पहली आरार टीयस चलाई जाएगी और उस पर ट्राइल चला उस पर ट्राइल चलने की कोसिस की जा रही है गाइस क्योंकि इसी मार्च में सुना जा रहा था लेक दौहाई स्टेशन का दौहाई डिपो का कई दौहाई डिपो में कहां कहां यह कहां पर खड़ी हुई है ऐरार टीयस की ट्रेन गाई वह आप लोगों को दिखाने की मैं कोसिस करूँगा तो आप लोग देखने के लिए बने रही है और हहाँ पर कितना कुछ काम हो चुका ह वो भी आप लोगों को दिखाएंगे और देख सकते हैं यह आ जाता है एनेच 28 का फ्लाइवर यहां से राइट अगर हम लेट में जाते हैं तो आप चले जाएंगे राजनगर अपना ग्राइट में जाएंगे तो चले जाएंगे वाप्रचूंगी के लिए जो कि राज नगर आ जाता है साष्ट्री नगर आ जाता है इधर चले जाएंगे गाईट तो देख सकते हैं ये गुल्ड एर का इस्टेशन आ चुका है और आपको बता दू जो टीन सेड है वो बिल्कुल कम्प्लीट कर दिया गया है अब इस पर टीन बस डालनी बाकी रह गई है और देख सकते हैं ये ये जो खंबे है बिजली के ये देख सकते हैं बिजली के खंब लगाई जानी है ताकि इन पर बिजली प्रोवाइड हो सके क्योंकि हमारे और बिजली की खपत बढ़े तो यह ग्रीन इस से ग्रीन एनरजी उत्पन की जाएगी जो इस्टेशन का काम चला सके गाई तो इस पर सूर्या प्लेट लगाई जानी है उपर इसी तरीके से और साइडों में लगाई जाएगी आपको बता दे टेंसेड देख सकते हैं आप लोग तच्वीर है और ऐसे ही ब्लॉक्स करें ज्याद से ज्यादे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना नीचे है रड़ कलर का बटन उसे प्रेस कर देना तुरंत वह लाकन बजा देना चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और ऐसे ही ब्लॉक्स मैं आप लोगों के बीच मैं लाता रहता हूं और इंफूर दोहाई का इस्टेशन उस पर भी देख लेते हैं कितना कुछ काम हो चुका है क्या क्या काम चल रहा है कितना इंप्रूब्मेंट आ चुका है क्योंकि मैं एक देड़ महीने के बाद मैं इस पर ये बीडियो बना रहा हूं आप लोग के लिए गाइस देख सकते हैं आप लो बच्चों के लिए मतलब नाने दोने का जो जूले होते हैं पर पानी है वो होता है और यहां से देखी दोहाई स्टेशन स्टार्ट हो जाता है गाइस तो देख सकते हैं अभी इस पर फ्लोरिंग का काम किया जा रहा है देख सकते हैं मेरे लैप्ट में इस पर फ्लोरिंग क और आपको बता दू यह आगया स्टेशन इसपे फ्लोरिंग का काम हो गया है और इस पर इस टेयर जो मसीन है भो भी लगा दी गई है और लगाई भी जा रही है गाइस तो कहीं कहीं पागी बचा देख सकते हैं जैसे कि आप आखें अपनी क्योंकि इस पर गाटर लगा दी ग एक तो RRTS चली जाएगी दुआई डिपो के अंदर क्योंकि उसकी सपाई देख वाल वो दुआई डिपो के अंदर ही होगी सबसे बड़ा दुआई का यह डिपो बनाया जा रहा है दूसरा बज़ा बनाया जा रहा है गाइस मेरट के बेगंपुल पर तो वो भी आपको डनी ऐड़ी 2 Пानी पत वो भी आप लोगों को दिखाएंगे और आपको बतातों कि घ्यक्परिश ड्वारिकषोखी ड्यहिं मंबई एक्सप्रिश बेगुदेश ल लोगों चेग गुजारत कि नीचे है रेड गलर का बट्रन उसे प्रेस करो तरंत में बेहला किन वजाओ जदे जदे गाइस और मेरे चैनल को को शेयर को जदे सेचे जदे मेरे जदे सेयर करो ताकि लोगों तक पहुंचे और जदे सब्सक्राइबर बढ़ राओ और आप लोगों के बीच में अच्छी क्वालिटी और अच्छे कैमरे आप देखने के लिए मिलेंगे बेटर क्वालिटी के साथ में आप लोगों को केपी संस के चैनल पर ब्लॉग देखने के लिए मिलेंगे आने वाले टाइम है गाईस तो देख सकते हैं अभी इस पर ये लॉंचर लगा हुआ है राइट में और लेप्ट वाले पर देखिए गाटर लगाए जा रहे हैं जो की ये दोहाई डिपो के अंदर जा रहे हैं गाईस आप लोग तश्वीरे देख सकते हैं तो अभी कभी इस में अभी कम से कम आठ से दस महीने के बक्त लग जाएगा इसमें कम्प्लीट होने में गाईस तो आपको बता दू अगली जो 2023 के मार्च में इस पर पहली रैपिड रेल चलाई जाएगी साहिवाबास से और दौई के बीच में जो की इसका पहला पार्ट है पहला पैकेज है उस पर पहली बार चलाई जाएगी तो बो भी आप लोगों को दिखाएंगे और बताएंगे भी और ऐसे ही ब्लॉक्स देख से रहो के पी संत के चैनल पर और गाईस आपको बता दो देखो क्रेंड मसीन कितनी बाहरी भरकम है देख सकते हैं आप लोग के यही गाटर को इससे राइट हो जाएंगे तो यह देखिए इस पर इस्टन पेरिफिरल पर यह बनाया गया है ब्रीज गाईस जिसको यह क्रोस कर रहा है तो यह इस्टील की मदब से बनाया गया और बहुत भारी कम भारी बरकम है और आप लोगों ने पहले के वीडियो नहीं देखें तो को बता दू अकर पलवल जाना है आपको तो यहां से यह लैप्ट हो जाएंगे उपर के लिए चड़ जाएंगे और देख सकते हैं जो सबसे बड़ा लॉंचर था वो यह वाला है बिलू कॉलर का जो की इस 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 टन पैरिफिरल को क्रोस करके लगाया गया था ब्रीज के बगल में तो इसे उन्हें बस आठ दस सुपलर ही कवर किये थे जोड़े थे गई तो आप लोग आप अपडेट में